आपके इर्द गिर्द गांव मोहल्ले में आप नजर डालेंगे तो आपको जोर शोर से कंस्ट्रक्शन होता हुआ दिखाई देगा। आज के टाइम पे जैसे पूरा देश अंडर कंस्ट्रक्शन में चल रहा है, लेकिन आप इसे अलग नजर से देखेंगे तो आपको इसमें कई सारी उपलब्धियां दिखाई देंगी। नमस्कार दोस्तों, Build Economy में आपका स्वागत है और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कंस्ट्रक्शन से जुड़ा एक बिजनेस आइडिया, जो कि है इलेक्ट्रिक कंसील्ड बॉक्स। दोस्तों, आज के ज़माने में घर की वायरिंग 99% कंसील्ड ही होती है और इसमें यूज होते हैं ये कंसील्ड बॉक्स, जो आज का वीडियो पूरा इस पर ही होने वाला है कि कैसे इन कंसील्ड बॉक्स को बनाया जाता है, इसके लिए क्या रॉ मटेरियल लगता है, इसको कौन से मशीन में बनाया जाता है, ये पूरा बिजनेस सेटअप करने में कितना investment चाहिए और अंत में इसमें कितना मुनाफा इस बिजनेस से होता है और क्या सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट इस पर कोई सब्सिडी भी देती है। इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। सबसे पहले देखते हैं इनका Demand. तो जैसे आपको बताया, आज के वक्त पूरे देश में जोर शोर से कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो इसका Demand भी भयंकर है। आप ये प्रोडक्ट बेचते बेचते थक जाओगे। अब यहाँ पर हम एक लंबे प्रोसेस से गुजरते हैं जो कि है मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस। रॉ मटेरियल में यहाँ पर यूज होती है गैल्वेनाइज शीट और उसे बॉक्स के साइज के हिसाब से कट करके लेना होगा। यहाँ पर कटाई के लिए शीयरिंग मशीन का यूज होता है। गैल्वेनाइज शीट को बारी बारी आगे धकेला जाता है और ब्लेड इसे कट लगाता है। कटाई की साइज इस बात पर निर्धारित करती है कि कौन सा बॉक्स बनाने का प्रोसेस किया जा रहा है। एक ही मशीन से अलग अलग साइज की कटाई की जा सकती है। शीट को पट्टी में कट करने के बाद अब ये प्रोसेस आगे बढ़ता है, जहां पर 20 टन के पावर प्रेस से डाई की मदद से छोटे छोटे पार्ट्स में कट किया जाता है। ये पार्ट्स यानी कि साइड पट्टी हो सकती है या फिर कंसील बॉक्स के फिक्चर्स भी हो सकते हैं। पट्टी से पार्ट्स बनने के बाद आगे का प्रोसेस होता है, जहां पर इसी पार्ट को दोबारा पावर प्रेस मशीन में हाफ होल किए जाते हैं, जिस होल का इस्तेमाल वायरमैन वायर या फिर पाइप को पास करने के लिए लेते हैं। पट्टी के जैसे ही बॉक्स का मेन पार्ट इसी तरीके से किया जाता है। अब इस पावर प्रेस मशीन में आप देख सकते हैं कि कैसे कंसील बॉक्स अपना शेप ले रहा है। चारों कोनों में दबाव डालकर उसे बॉक्स की शेप दी जाती है।
ऑर्डर के हिसाब से आप यहाँ पर बॉक्स की प्रोडक्शन कर सकते हैं। जितना आपके पास डिमांड आ रहा है उसी हिसाब से आप प्रोडक्शन करना जारी रख सकते हैं। मशीन बहुत ही तेजी से काम करती है, लगातार बॉक्स का प्रोडक्शन शुरू ही रहेगा। यहाँ पर आप शिफ्ट के हिसाब से भी काम ले सकते हैं, जैसे कि 8 घंटे की शिफ्ट और उसे दिन में 3 शिफ्ट में आप लगा सकते हैं। इससे आपका प्रोडक्शन मजबूत होगा और मशीन को इस्तेमाल करने के लिए कोई भी स्किल वर्कर की जरूरत नहीं है। बहुत ही बेसिक वर्कर इस काम को अंजाम दे सकते हैं। ये सब इन मशीनों का कमाल है। किसी भी हेल्पर को आप बेसिक ट्रेनिंग देकर उनसे काम ले सकते हैं। जैसे आप इस फैक्ट्री में देख सकते हैं, यहाँ पर ज़्यादातर महिलाएं काम कर रही है जो कि नॉन स्किल लेबर है, लेकिन अब वो यह काम प्रॉपर सीख चुकी है। जो फाइनल बॉक्स यहाँ पर रेडी है उनको अब Branding के लिए एक और फाइनल प्रोसेस से गुजरना होगा, जहां पर आप इन पर आपका लोगो एम्बॉस करेंगे। ये भी सिंपल प्रोसेस है। आपको फाइनल बॉक्स को कुछ इस तरीके से पावर प्रेस में अपने ब्रांड की डाई लगाकर उसे प्रेस करना होगा ताकि आपका लोगो उस पर आ सके और आपका प्रोडक्ट एक ब्रांडेड प्रोडक्ट बनकर तैयार हो जाए। यहां तक आपके प्रोडक्शन का प्रोसेस फिनिश होता है। अब आप इसे क्वालिटी चेक करके फाइनल Packaging में भेज सकते हैं। फाइनल Packaging के लिए आपको इस कन्वेयर Packaging मशीन से प्रोडक्ट को आगे बढ़ाना होगा, जिस पर आपके Branding की एक प्लास्टिक शीट प्रोडक्ट को रैप हो जाएगी और आपका Final Product रेडी हो जाएगा। ये कंसील्ड बॉक्स यूनिवर्सल साइज के होते हैं, जिस पर मार्केट में मिलने वाली कोई भी इलेक्ट्रिकल प्लेट लग जाएगी। आप आगे इसे डीलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स को सप्लाई करने के लिए बड़े कार्टन बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं, जिससे आपके ब्रांड की इमेज भी बढ़ेगी और प्रोडक्ट की वैल्यू भी। अब ये प्रोडक्ट मार्केट में दनादन बिकने के लिए तैयार है। अब बात करते हैं आपको ये प्रोडक्ट को मार्केट कैसे करना है। सबसे पहले आप जिस भी एरिया में हैं उससे 100 या 200 किलोमीटर के रेडियस में आप आपके प्रोडक्ट बेचने का टारगेट करें। वहां पर हर गांव शहर में जाकर इलेक्ट्रिकल सप्लायर ढूंढे जो होलसेल में डील करता हो। आप उनको आपका प्रोडक्ट दिखाएं और उनसे फीडबैक ले, फिर उनको आपके रेट बताएं और डिस्ट्रीब्यूशन का मार्जिन बताएं। अगर आप उनको अच्छी क्वालिटी के साथ साथ अच्छे रेट भी देंगे तो उन्हें आपके साथ जुड़ने से कोई रोक नहीं सकता।
सप्लाई का भी टर्न अराउंड सेट करें, पेमेंट का टर्म और डिलीवरी पर भी बात करें ताकि आपको आगे आने वाली समस्याओं का समाधान पहले से ही रहे। अब बात करते हैं कंसील्ड बॉक्स बनाने के लिए कौन से मशीन लगने वाली है और ये मशीन कहां पर मिलेंगे। तो हमारे टीम ने इसके लिए बेस्ट मशीन बनाने वाली कंपनी के बारे में रिसर्च किया तो हमने देखा कि राजकोट गुजरात में रविराज इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन एक ऐसी कंपनी है जो ये power press, hydraulic press, mechanical press, shearing machine जैसे इंडिजिनस मशीन बनाती है। हमने इनके फैक्ट्री में भी विजिट किया हुआ है, जिसका वीडियो हमारे चैनल में आपको मिलेगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक आप देख सकते हैं। इनके यहाँ से आप आपके मशीन का रिक्वायरमेंट के हिसाब से चयन कर सकते हैं। आप उनके नंबर पे कॉल करके उनसे जानकारी हासिल करें और आपकी मशीन आप बुक भी कर सकते हैं। अगर आपको राजकोट में जाकर फैक्ट्री विजिट करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। कंपनी का पूरा डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे जरूर चेक करें या फिर स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स पर आप कॉल करके उनसे अधिक जानकारी भी ले सकते हैं। रही बात इस बिजनेस में आने वाली इन्वेस्टमेंट की, तो आपको कम से कम 2000 स्क्वायर फीट की जगह की जरूरत होगी, जहां पर आप आपका सेटअप कर सके और स्टॉक रखने के लिए आप जगह भी बना सके। ये जगह आप किराए पर भी ले सकते हैं ताकि इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपको कम लगे। अगर आपकी कैपेसिटी ज़्यादा है या फिर आपके पास खुद की जगह है तो उस हिसाब से भी आप आपका जगह का चयन कर सकते हैं। बात करें मशीनों में लगने वाली इन्वेस्टमेंट का, तो आपको कम से कम 15 लाख की ज़रूरत होगी, जिसमें आपको लगने वाली मशीनें आ जाएंगी। वर्किंग कैपिटल के हिसाब से आपको मिनिमम 5 लाख अतिरिक्त चाहिए होंगे, जिससे आप आपका रॉ मटेरियल और मंथली एक्सपेंसेस चला पाएंगे। अगर एवरेज देखा जाए तो कम से कम 20 लाख से आप ये बिजनेस शुरू कर सकते हैं और आपको जितना एक्सपांड करना होगा उस हिसाब से आप इसको इन्वेस्टमेंट पे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। बात करें फाइनेंस सुविधा की या फिर सब्सिडी की, तो आपको आपके स्टेट के हिसाब से गवर्नमेंट की वेबसाइट पे चेक करना होगा, जहां पर गवर्नमेंट आपको कोई सब्सिडी या फिर लोन ऑफर कर रहा है। स्टेट गवर्नमेंट के साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट की भी कई सारे स्कीम हैं जिसमें आपको 35% तक सब्सिडी मिल सकती है। सिडबी जैसे बैंक भी इसको फंड एवं सब्सिडी देते हैं। इसके बारे में डिटेल लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप उसे जरूर चेक करें। बात करें अगर मुनाफे की, तो इस बिजनेस में अगर आप सिर्फ होलसेल में भी काम करेंगे तो भी आपका पूरा खर्चा निकालकर मोटा मोटी 10 से 15% का नेट प्रॉफिट आपको हो सकता है। ज़्यादातर लेबर सेंट्रिक बिजनेस को चलाने के लिए लेबर की बहुत दिक्कत आती है, लेकिन आपका ये बिजनेस लेबर पे डिपेंडेंट नहीं है। कोई भी अनस्किल्ड लेबर आपके इस बिजनेस में चलेगा, क्योंकि मैक्सिमम काम जो है वो मशीन से होगा और लेबर पे डिपेंडेंसी कम रहेगी। तो आप इस बिजनेस के बारे में जरूर सोच सकते हैं।
आशा करते हैं कि इलेक्ट्रिक कंसील्ड बॉक्स बनाने के इस बिजनेस की डिटेल जानकारी आपको मिली है। वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो में एक और नए आइडिया के साथ, क्योंकि नॉलेज से ही बढ़ेगी इकोनॉमी और बढ़ते इकोनॉमी से बनेगा नया भारत। नमस्कार।